हेलो दोस्तों, वेलकम टो उनली आईएस डेट है आज की 22 अक्टूबर 2022 और आप सभी का स्वागत है आज के एडिटोरियल डिसकुशन हो देखिए आज हम टोटल तीन एडिटोरियल को डिसकस करेंगे पहला एडिटोरियल है क्लाइमेट चेंज और मॉनिटरी पॉलिशी से समंदित देखिए क्लाइमेट चेंज आप सभी जानते हो मॉनिटरी पॉलिशी भी जानते हो बट कहीं न ही क्लाइमेट चेंज का इंपक्ट क्या हो सकता है मॉनिटरी पॉलिशी के अंदर क्या हम future में ready हैं इस चीज़ को anticipate करने के लिए इसके regarding L2L में writer ने कुछ बाते करी हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे दूसरा एडिए और हम discuss करेंगे वो है समंदित online fight where children need to be saved देखे चिल्दन के corresponding बहुत सारे issues है sexual abuse का cases हमें देखने को मिलते हैं उसके साथ ही साथ जब मैं बात करता हूँ इनके regarding जो sexual abuse के regarding कुछ material होता है वो online circulate होता है इसको हमें कैसे tackle करना चाहिए इसके regarding यहाँ पर writer ने बात करी है इन तीसरा हम discuss करेंगे editorial regarding Interpol Interpol actually में 1923 में बना था अगले साल 2023 में इसको 100 साल हो जाएंगे तो यहाँ पर editorial में writer discuss करें है कैसे Interpol को क्या better कर सकते हैं कौन-कौन से ने-ने issues आ रहे हैं उनको कैसे tackle किया जा सकता है इसके regarding writer ने यहाँ पर कुछ चर्चा करी है बिफोर हम तीन editorial के तरफ move करें एक quote of the day that is महात्व गांदी जी के द्वारा politics without principles is a sin आप सभी जानते हो महात्व गांदी जी ने total seven sins की बात करी है उन में से एक sin क्या है politics without principles समझते हैं इसको देखो हमारे country में anti-defection law है बिल्कुल एक party से आप दूसरी party में जाते हो तो कुछ नगुछ वापे आप ADL के province को जानते हो बट तब भी हमारे जो politicians के लिए ज़े हमारे जो MPs, MLS वो कहीने कहीं एक party से दूसरी party में जाते रहते हैं क्यों जाते हैं अगर मान लिजी या तो किसी ministerial post के लिए जाएं या फिर हो सकता है money की वज़़ए से कि पैसे का लालच दे दिया something or the other फिर इस तरह हैं की चीज़ों की वज़़ा से जब वो अपनी ideology को change करते हैं तो वो क्या है politics है बट बिना principles के और महात्मागान जीने इसी चीज़ को एक sin की तरह माना है उसी तरह से आप देखते हो Association for Democratic Reforms ADR की report आती है criminalization of politics के regardे आप देखते हो लोक सभा के अंदर या इवन अलग-अलग states के अंदर जो legislative assemblies होती है वहाँ पर किस तरह से criminals के entry बहुत ज़्यादा हो चोगी है इवन ADR की report तो ये बोलते है कि 43% के nearly हमारे जो MPs है करेंटी लोक सभा के अंदर वो उनके उपर कुछ ना कुछ criminal cases चल रहे है इवन बहुत सारे तो ऐसे MPs भी है जिनके उपर rape हो गया murder हो गया इस तरह के cases भी कहीं न कहीं चल रहे है तो ये सारी चीज़े क्या दिखाती है ये सारी चीज़े दिखा रही है कि politics कर रहे है ये क्या है politics without principles ठीक है ना तो ये तो एक चीज़ होगी इसका दूसरा dimension कैसे समझेंगे politics भी है principle भी है जिन्होंने कुछ ऐसे leaders भी तो रहे है जिन्होंने क्या किया है principles के साथ politics को work किया है और देश की अच्छाई के लिए काम किया है जैसे कि लाल भादु शास्त्री जी आप सभी जानते हो कि लाल भादु शास्त्री जी ने politician रहते हुए कितने अच्छा काम देश के लिए गया इवन जब railway minister थे वो तब एक rail हाथसा हो गया था और इन्होंने अपना resignation उसके corresponding दे दिया था कि आप देख रहे हो यह clearly क्या दिखाता है कि principles उनके बहुत strong थे किसी भी चीज़ की वज़ा से उनने अपने principles के साथ धोखा नहीं किया इसी तरह से आप world के अंदर example भी दे सकते हो Nelson Mandela जी का example हो गया या फिर Abraham Lincoln जी का example हो गया यह क्या है यह सभी examples अपस दिखाते हैं कि अगर आपके politics के अंदर अगर आपके principles रही है ना तो लोग आपको लंबे टाइम तक याद रखेंगे otherwise होगा गया फिर politics without principle वाला चीज़ आजाएगी जहां मार भाराज है उसको एक major sin की तरह माना है तो यह सारी चीज़ास को भी इस तरह सी आपके ethics के अंदर SS के अंदर इस तरह कि आप course यूज कर सकते हो examples हमने बहुत सारी discuss करी जो definitely आपकी चीज़ों को help करेंगे उनको subtention कर में आपकी help कर सकते है इसी note पे बढ़ते हैं हमने पहले editorial की तरफ वो क्या है climate change का impact on monetary policy देखो आप समझने कोशिश करो monetary policy जो हमारे RBI के साथ linked है बिल्कुल अब RBI अलग-अलग policies बनाता है या फिर अपने बढ़ते tools है कि किसको मानलो रेपो रेट को कम करना है जादा करना है ठीक है ये सारी चीज़े हो गया ये कैसे based होती है ये based होती है कुछ ना कुछ numbers के corresponding जैसे example समय से मानलो कोई company है company ने कुछ भी करना है या इसके हमने देखना है कि company future में कैसा perform करेगी तो हम इसका क्या देख लेंगे हम देख लेंगे कमाई कितनी होती है revenue कितना है expenditure खर्च कितना हो गया profit कितना है या फिर earnings जो अबिड़ा बोलते हैं उसको ये सारी चीज़े हम देखते है इसके बश्यवेशे पर हम देखने के कोशिश करते हैं कि future में ये company कैसा करेगी उसी तरह से हमारा जो monetary policy बगरा है ये भी कुछ ना कुछ numbers कुछ data currency करते है बिल्कुल पर क्या इसके अंदर हमने कहीं पर भी climate का factor डाला शायद नहीं डाला companies के अंदर भी क्या हमने company को analyze करते हैं climate का factor सोचा कि कल को climate change हो गया तो इस company पर क्या impact आएगा monetary policy ने कभी ये सोचा कि किस तरह से हम इसको climate change से जोड़ो issues आएंगे उनको कैसे tackle करेंगे शायद नहीं अगर किया भी है तो बहुत ही low level पर ये चीज हमें देखने को मिलते है तो देखो आप जानते हो climate change ना अब एक reality हो चुका है पहले लोग उसको myths की तरह तरह पर myths नहीं है यह हमें इसके effect देखने को मिलते हैं तो जरूरत क्या है जब हम अपनी monetary policy बनाएं उसमें climate change का aspect को add करें तो यही तो होता है economy और environment का interlinkage GSP पर 3 के अंदर समझाया point की writer कहने की बात करेंगे है अब देखते हैं कि कुछ क्या राइटर ने का arguments क्या दिये हुए पहली बात तो यह है climate change के regarding writer कुछ point पताते हैं कि देखो हो क्या रहा है कि पहले हम ऐसा मानते थी कि जून से लेके September के बीच में बारिश का जनली सारस जो बारिश होती है इसी टाइम पर होती है यही हमें इस बार भी देखने को मिला जो हमारे area से Eastern UP हो गया बिहार हो गया जारकंड हो गया इन में बहुत कम बारिश होई और आप जानते हो जो चावल को उगाने के लिए हमें का चाई होता है अच्छी खासी बारिश अच्छी खासी रेंपॉल यह सारी चीज़े चाहिए होती है बढ़ यही चीज़े हुई नहीं उससे क्या दिक्कत हुई जो राइस की पॉड़क्शन हम कहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे उसके कंपारिजन में राइस की पॉड़क्शन क्या हुई काफी कम हुई उसी तरह से दूसरा इंपक्ट देखो आप देख लो वीट क्रॉप्ट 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 अब इस साल जब बीट हुआ तो हम जानते हैं एप्रल में इस चीज़ को हर्वेस्ट करते हैं तो मार्च में हीट वेवस देखने को भी थी अब आप एक चीज़ होती है डिमांड एक होती है सप्लाई अब देखो डिमांड तो इतनी ही है चावल की भी और वीट की भी बट उनकी सप्लाई क्या होगी सप्लाई कम होगी ना क्योंकि प्रड़क्शन अच्छी नहीं हुई इस बिस पर क्या होगा दिमांड सप्लाई के बीच में क्या हो गया मिसमैच हो गया, दिमार्ड उतनी ही है, सप्लाई कम है, तो मिसमैच हुआ, मिसमैच कैसे, उसका इंपेक्ट क्या होगा, हमें देखने पड़ेंगे, ज्यादा प्राइसे, चावल और वीट और राइसे, इसके प्राइसे बढ़ जाएंगे, फिल्कुल, और प्राइसे बढ़ इसके साथ ही साथ, आप देख रहे हो, जो क्रूड आयल के प्राइसे है, कभी आप देख रहे हो, कि अचानक से 105 डॉलर, 110 डॉलर ऐसे पहुंच गे, कभी 90 डॉलर पे आगे, ठीक है न, तो यह क्या हो रहा है, बहुत जादा वोलेटिल्टी होगी, वोलेटिल्टी से क्या क्लाइमिट चेंज के साथ यह इशूस हमें देखने को मिल सकते हैं, समझाया, ठीक है, अब यहाँ पर राइटर यह बात करें, क्लाइमिट चेंज में दो तरह की इशूस आते हैं, एक होता है फिजिकल, एक होता है ट्रांजिशन, बस हम जाता हूं यहां पर, देखो, इस तरह एक और इंपक्त हमें कितने देखने को मिलेगा, शौट तरम पर यह शौट तरम यह बीडियुम टरम पर इस ही के कुछ और फिजिकल देखो सकते हैं, जैसे कि हमारी कंट्री, हमारी कंट्री ने मारी वर्ल्ड का, क्या हो रहा है, धीरे धीरे गर्मी हो रही है, ग् इसी तरह एक और इंपक्त होता है, what is that transition risk, देखो, climate change से transition risk कैसे आएगा, सोचो, आज आप क्या कर रहे हो, आज आप कोईले के उपर बहुत साथ dependent हो, आप सभी जानते हो, future में क्या होगा, आप थोड़ा जो green energy है, उसकी तरफ dependent होगे, बिल्कुल होगे, तो यह आपकी आज दाएंगे, तो यह क्या हो गया, uncertainty, transition risk, यह क्या है, यह भी यहाँ पर हमें short से long time यहाँ पर issues यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, तो यही बात यहाँ पर writer बोल रहे हैं कि हमें physical risk भी देखने को मिलेंगे, कुछ transition risk भी देखने को मिलते हैं, और यह सारी चीज़ें आ रही है मालो बारिश बहुत जादा हो रही है, दुनिया के गर्मी जादा बढ़ रही है, deserts जादा बढ़ रहे हैं, या फिर green energy की तरफ जादा बढ़ रहे हैं, इससे कुछ issues आएंगे, क्या issues आएंगे, एक बार सोचो, जैसे for example, आज आप कोईले पर dependent हो, future में green energy पर dependent होंगे, तो बढ़ हम तो मूट किसकी तरफ करगे, green energy की तरफ मूट करगे, बिल्कुल, तो ये जो लोग, जो इस तरफ जाब्स करते थे, इनकी wages क्या होईगी, कम होईगी, इनकी income कम होई, ये क्या करेंगे, ये spend कम करेंगे, खर्चा कम करेंगे, definitely, ठीक है, और इसके साथ ही साथ, rainfall की volatility आएगी, ठीक है न, तो ये सारी चीज़े किसको impact कर रही है, अभी देखा न, output, output को impact क्या, yes, consumption, आप कितना कर रहे हो, investment में impact कर रहे हो, productivity, जैसे जैसे climate change आता है, बहाँ पर productivity को impact करता है, देखो, जैसे दिल्ली में देख लो, अगर climate, अगर situation खराब होती है, pollution जादा होता है, आपके health regarding issues आएंगे, उससे आपके productivity कम होएगे, उसी तरह से employment भी मैंने आपको समझा दिया, कि कुछ नई jobs आएंगे, बहाँ पर आपको इस job से, इस job के तरफ transition करना पड़ेगा, तो ये क्या है, ये सारे variables impact हुए या नहीं हुए climate change की हो, जैसे, the answer is yes, समझाया point, ये climate change ने इन variables को impact किया, ये variables है कौन से सर, अरे इनी को तो क्या बोलते है, macro economic variables, हमारी जब RBI, monetary policy निकालती है, तो किस के business पर निकालती है, इनी macro economic variables के उपर निकालती है, कि market में inflation कितना है, productivity क्या है, employment क्या है, कैसे growth को कैसे बढ़ाना है, ये सारे चीज़े होती है नहीं होती, बि इंपक्त किया, तो आपको नहीं लगता कि macro economic variables जब impact हो रहे हैं, तो monetary policy भी इंपक्त हो रही है, बिलकुल हो रही है, यार, यही तो चीज़ बताना चारे है, editorial के अंदर, समझा है है, point, और भी कुछ इन्होंने examples दिया हुए है, ठीक है ना, ये बसे मैंने बता भी दिया, आ जो countries और आपस में जो trade होगा, वो भी तो impact होगा, नहीं जो supply chains थी, ठीक है, जो अलग-अलग countries के अंदर हमें supply chains देखने को मिले थी, उनमें भी तो कुछ ना कुछ दिस्रॉप्शन्स देखने को मिलेंगे, energy हो सकता है, हम कम जादा consume करें, पहले हम जो कुछ और fossil fuel जैसी energy consume क कर रहे हैं, उससे क्या होगा, country के बीच का trade भी तो change होगा, exchange rate भी तो change होगी, बिल्कुल होगी, demand वगरा चीज़े change होती रहेंगी, और उसके basis पर यह जो मैं macro economic variables की बात कर रहा था, यह change होंगे ही होंगे, right है, अब ठीक है, अब यह बात समझ गए, तो बस वोई बात है, कि फिर जरूरत क्या है, कि हम इन macro economic variables के impact को समझें, कि किस तरह से climate change के ओपर impact डाल रहा है, पर दिक्टर भी को पस इतनी ही नहीं है, कि पहले तो समझना जूरी है कि climate change कैसे impact डाल रहा है, फिर दूसरी चीज है, इसको quantify करना बहुत मिश्किल है, कैसे quantify करना, देखो, मान लि कि यह मैं बोलता हूँ, इस बार rainfall 20% कम हुई, एक्जामपल मांते हैं, तो rainfall 20% का impact हमारी economic variables के कितना होगा, क्या वो 5% होगा, 10% होगा, 15% होगा, इसको quantify करना बहुत मुश्किल है, चलो माल लो हमने कुछ करके quantify कर भी लिया, फिर उसके basis के ओपर हमने देखा कि इसका impact क्या ह करेंगे, हम rap rate CRR MSF को कितना बदलेंगे, क्या उसको 5 basis point, 10 basis point, 50 basis point, कितना चेंज करेंगे, यह quantify करना इन चीजों को बहुत मुश्किल होने वाला है, तो इस वज़ा से हम ही क्या ज़रूरत है, आप कुछ सोचो, हमने ने स्कोर्षपनी सर्च जादा करी नहीं है, हमें सर्च करने की जरूरत है, तब जाकर थोड़ा समझ आएगा, ठीक है न, इसके साथ ही राइटर एक दू चीज़े और भी बताते हैं, जिसे for example, अभी जैसे मैंने आपको क्या बताया है कि, जैसे crude oil के regarding चीज़े बता रहा था, ठीक है न, crude oil के prices उपर निच्चे हो रहे हैं, यह थ सप्लाइस हैड के रिकारणी कुछ इशू दाते हैं, जैसे crops मानलो कम produce हुई, जैसे wheat rice का देखा, food inflation बढ़ा, तो यहाँ पर और वे इस चीज़े को रहा टैकल नहीं कर सकता, क्योंकि सप्लाइस है और वे डिमांड को रहा कंट्रोल करता है, तो limited ही चीज़े हो सकती है, ठी जब नहीं नहीं चीज़ें आ रही है, उस बैसे क्या होगा, companies हो सकता है, अच्छे से काम ना करें, उनके NPS बढ़ जाएं, बिल्कुल, और एक बार NPS बढ़ गे, तो बोज इसका बढ़ रहा है, बोज ता नीचे यह बैंक था, उसका बढ़ाना, तो बोज बढ़ गया बै यहां पर काम करनी है, इनको लोन देना या नहीं देना, और कितने टाइम के लिए देना है, यह भी तो बैंकों के लिए दिक्तर आगी ना, समझ नहीं आ रहा है, आप कैसे करें, ठीक है, तो बैंक का corresponding यहां पर issues बढ़ सकते हैं, उसके basis के ओपर, monetary policy transmission, अगर RBI मानलोफ, rates करता है, उसका impact, क्या final हमें end customer पर देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, यहां पर कुछ नगुछ issues आ सकते है, climate change की वज़ा से, उसी तरह से यहां पर यह बात भी कर रहे है, writer, कि household को, किस तरह से उनका पैसे spend करेंगे, invest करेंगे, यहां पर दिक्क्त आ सकती है, देखो इस या तो इसको आप अपने पास संभाल के रखो, या फिर इसको एक थोड़ा खर्च कर दो, ठीक है, अब हो गत थो, आपको मान लिजी होता क्या है, मान लो आपको future में क्या दिखती है, uncertainty, पता नहीं future में क्या होने वाला है, क्यों दिख रही है, मान लो बहुत सारी रिज़ नाती है, जब आपको पता नहीं होता, आप इस पैसे को खर्च करने से डरोगे, क्यों डरोगे, आपको पता ही नहीं है, future में मेरे पास पैसे यतने हैं, वो काफी है या नहीं है, क्या future में कुछ अगडबढ होगी, तो मैं कहां से मतलब अपनी गुजारा चला पाँँगा तो इसलिए आप क्या करोगे, आप इस पैसे को क्या करोगे, खर्च नहीं करोगे, समझा है point, you will not spend it, आप invest नहीं करोगे, आप क्या करोगे, उसको save करोगे, precautionary saving बोलते हैं इसको, कि हमें नहीं पता uncertainty, हमें पता नहीं हमारी job रहेगी या नहीं रहेगी, अभी देखा था issues यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, rate of interest के उपर कुछ changes देखने को मिल रहे हैं, कि अगर मान लो जैसे for example, RBI ने repo rate कम कर भी दिया, repo rate करने से क्या होगा, बैंकों ने मान लो क्या किया, अपनी interest rate कम कर भी ली, तो क्या आप बैंकों में जाओगे, लोन लेने, नहीं, आपके लोन ले लिया, मैं क्या उसको लोन को वापस कर पाऊंगा भी या नहीं कर पाऊंगा, नहीं पता, क्यूंकि आपके अंदर क्या चाहती है, uncertainty, यह uncertainty किस वज़े से आई, one of them is climate change, उसी तरह से देखो, फिर हमारी अप्रोच होनी ही क्या चाहिए, अप्रोच यह होनी चाहिए, कि हमारे जो अलग-अलग economic models है, उसके अंदर climate change के impact को देखें, जैसे माल लो एक company है, अब company future में कैसा करेगी, हम इसके ना सिरफ, इसके finance के उपर चले जाते हैं, कि इसका revenue कितनी कमाई करी, कितना खर्च करा, कितना यह हुआ, कितना profit कितना हुआ, वो सारी चीज़े, इसमे जो coal जैसे energies के उपर काम कर रही हो, तो क्या इसमे impact आएगा यह नहीं आएगा, यह सारी चीज़े अपने model के अंदर डालो, तब जाके इस चीज़ को देखो, सेम चीज आर्गे और Central Banks पर नहीं है, जब economic policies बनानी है, तो climate change का factor अपने अंदर लेकर आओ, ठीक है ना, जब companies क पर दूसरी countries को analyze करती है, उनको भी, जब उन countries के corresponding risk को analyze करना है, तो make sure कि climate related risk उसके अंदर include हो, सिरफ finance risk, management risk, business पर नहीं करना, climate risk को भी उसके अंदर include करो, अलग-अलग जो हमारी companies होती है, उनको क्या करना चाहिए, जब वो हर साल, सेबी के साथ अपना annual reports देती है, तो क्लाइमेट के बदलने से, उनके उपर क्या effect होगा, और जब लोगों के इसके regarding awareness बढ़ेगी, तब यह चीज़ को हम ensure कर पाएंगे, कि यह चीज़ों को हमने अपने अंदर incorporate कर लिया है, तो यही बात कर रहे है, clear communication is a basic requirement for success of voluntary policy, इन चीज़ों को हम बताएं लोगों को, यही कभी हो सकता है, कि हम इन चीज़ों को ensure कर पाएंगे, कि यह जो चीज़े, climate change को कैसे हमने अपने economic अंदर include किया हुआ है, फिर उसी की basis पर क्या हो सकता है, हमारे effective policy responses basis पर बनाया जा सकता है, यही एक proactive approach हो सकती है, जो हमें help कर सकती है, point समझ आया, कि किस तरह से economy और हमें इस lecture की starting में बताया था, कि Interpol 1923 में बना था, 2023 में अगले साल क्या होगा, इसके 100 साल complete हो जाएंगे, थोड़ा समझ आगर आपको Interpol के बारे में बताऊं, देखो Interpol क्या है, International Criminal Police Organization, यह है Interpol की full form, अब देखो इसका formation तो 1923 में हो गया, ठीक है, और यह क्या है, एक inter-governmental organization है, मत्तल होती है, तो Inter-government organization है, टोटल कितनी countries, 195 countries इसके अंदर members होती है, ठीक है, लिओन फ्रांस के अंदर इसके आपको Headquarters देखने को मिल जाएंगे, और इसके अंदर देखो, वो होता क्या है, जिसे माल लो इंडिया की तरफ से है, इंडिया की तरफ से कौन है, Central Bureau of Investigation, CBI है, तो इ इसके assistance दे दिया, इसने, और US की कोई कमपनी को assistance दे दिया, इस तरह की चीज़ें, ठीक है, यह अपने आप में, एक पध्यान रखना, Interpol अपने आप में investigating agency नहीं है, पर यह बाकी और जो अलग-अलग law enforcement agency ले अलग-अलग countries की, उनके बीच में coordination को, उनके बीच में information को share करा में help करती है, जैसे आपके ने-ने चीज़ें होगी, जैसे terrorism के regarding, जैसे counter-terrorism operation होगे, cyber crime हो गया, या फिर organized crime होगे, यह सारे internal security पे बढ़ते हो, इसके regarding आपके जो information हो गया, data हो गया, उसको कैसे share करना है, कैसे access करना है, यह सारे काम Interpol के द्वारा किये जागे है, पॉइंट स woman abuse हो गया, यह सारे चीज़ें, उसके साथ ही साथ, identity theft जहां पर क्या होता है, आप किसी और बंदे का नाम, उसकी personal detail को use करते हो, जैसे मान लोग credit card हो गया, ठीक है, और उनके bank account से आपने पैसे निकलवा लिए, उनका नाम या फिर उनकी personal detail यूज करते होए, इस तरह की issues, य यह सारी भी क्या है, transnational crimes है, देखो एक nation में नहीं, जैसे इंडिया में कोई crime हुआ, ज़रूरी नहीं है कि उसका सिरफ इंडिया की साथ ही relevance है, हो सकता है उस बंदे ने, या फिर उस organization ने crimes वो इंडिया के बाहर भी करा हो, या फिर इंडिया में crime करके, वो US चला गया हो, something or the other कहीन है कि यह crimes क्या है, यह transnational crimes बन जाते हैं, तो police forces जो मारी होती है, अलग-अलग countries की police forces है, उनको तो एक तरीके से काम करना चाहिए, तरीका in the sense कि आपके, उनको तो कुछ laws के हिसाब से govern किया जाता है, इनके बिचे कुछ ना कुछ laws होते है, definitely, उसके basis पे किस तरह से काम करना है, किस तरह से क्या क्या procedure होने चाहिए, वो तो यहां पर होता है, पर यह जो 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 ने काम किया, जो मानलो money laundering को गएरा करी, उनके उपर तो कोई law नहीं है, वो तो इंडिया में करके, कहीं कैनेडा चलेगे, something or the other, इस तरह की चीज़ होई, तो यहां पर यह जो हमार इंटरपोल हो गया, यह बाखी की और एजनसी है, इनको भी इस तरह से ही काम करने की जरूरत है, ताकि जो law enforcement है, यह अच्छे से काम किया जा पाई, देखो बात करें अगले साल की ना, इसी साल इंटरपोल की, यहां पर यह किस के दोरा होस्ट करी जा रही है, इंडिया के तो इंडिया को भी इंशोर करना चाहिए कि यहां पर जो issues हैं कही न के इंटरपोल की रिगार्डिंग हम उनको solve कर पाई, ऑल्दो देखो पास्ट में भी हमने बहुत सारे काम किये हुए इस कॉंटेक्स में, जैसे कि इंटरपोल, CBI और World Bank ने मिलके asset recovery के उपर काम किया, कि माल लीजिए किसी ने कोई particular person था जिसने assets को कर लिया, बट हम क्या कर रहे हैं, उसको recover करने कोईश्च कर रहे हैं, माल लोगी asset था, वो किसी ने चोरी कर लिया, ठीक है, यहां पर कुछ fraud वगरा किया हो उस बंदे ने, तो उस महां से recovery कैसे करनी है, इस चीज के regarding काम हमने किय इस direction chamber, और साथी साथ Interpol के देखो क्या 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 काम होगे, जैसे for example, यहां पर अलग-अलग databases को Interpol use करता है, किस तरा से यहां पर fingerprint का storage हो गया, cyber crimes हो गया, यह सारी चीज़े यहां पर देखी जाती है, इसके साथ ही countries के वीच में थोड़ी coordination हो गया, जो मैं अपको starting में बता साथ में हमें देखो, Interpol के corresponding, जब coordination करते हैं, कुछ notices भी देखने को मलते हैं, जैसे कि red notice में क्या हो गया, अगर कुछ wanted person होता है, तो इसके corresponding हाम है, यह notice में निकाल देते है, red person का, yellow notice में कोई बंदा missing होता है, तो उनको locate करने के लिए यह चीज़ करी जाती है, orange notice के अंदर क अगर imminent threat होता है, तो वहाँ पर हम इसकी बात कर लेते हैं, green notice में हमें कुछ warning हो गया, कुछ intelligence हो गया, वो चीज़ों की बात हो गया, उसी तरह से जब मैं बात करता हूँ, blue notice की, तो कही बात होता है, कि किसी person के regarding कुछ information चाहिए होती है, criminal investigation, वो यहाँ पर करी जाती है, black notice के labor हमें मिलती है, unidentified bodies मिलती है, वहाँ पर कुछ information चाहिए होती है, वो हो गया, या फिर purple notice के अंदर हमें, क्या हमारा procedure होना चाहिए, modus of rendy क्या होना चाहिए, इस तरह के information यहाँ पर share कर जाती है, तो इस तरह के notices ने क्या किया है, आपस में चीज़ें share करने में help करी है, countries के coordination, इस particular चीज़ में criminal को manage करने के लिए, यहाँ पर हमें देखने को मिला है, ठीक है ना, पर आज के time पर ज़रूरत क्या है, ज़रूरत यह है कि Interpol, अब जो नए-ने तरीखी की crimes आ रहे हैं, उसके regarding चीज़ों को work करें, जैसे for example, आप जानते हो data analytics के बारे में, अब ज़रूर इसको depend करना पड़ेगा कि इसके ओपर bilateral arrangements के ओपर के countries आपस में कुछ arrangements करें, कुछ assistance treaties करें, उसके basis पर यह चीज़ें करी जा सकती है, तो depend क्या करता है कि member nations किस तरह का action ले रहे हैं, कितना उनका size है, importance का action ले रहे हैं, क्या उनकी importance क्या है उस particular चीज़ों की, उसके basis पर अल क्यों कर सकता है, पहला reason यह है कि इंडिया दुनिया के पांच में सबसे बड़ी economy है, definitely, उसके साथ ही साथ, इंडिया ने एक अच्छा काम किया है, अपने यहाँ पे टेर्र स्टेट्टल वाइनस को कम करने के अंदर, उसके साथ ही आप जानते हो, इंडिया में youth काफी अच इंडिया इंडिया इंगेजमेंट्स करें, इंटरफोल के साथ, इंटरफोल की वी capabilities बनेगी, CBI जो इंडिया का इजनसी है, इंटरफोल के साथ प्रोलिंग करती है, वो यह चीज़े हमें देखने को मिल सकती है, इसके साथ ही, जो हमारी policing होनी चाहिए, वो इस तरह से होनी इंटरफोल के हम 100 years है, बहाँ पर जो इसके corresponding challenges देखने को मिले हैं, चाहे वो technology के terms में हो या बाकी हो जो coordination के terms में, उनको हम solve कर सकते हैं, and overall, जो challenges आ रहे हैं, उनको हम इंटरफोल और law enforcement agencies के मैज से अच्छ से solve कर सकते हैं, तो यह हो गया हमारा second editorial, चलते है हमारे थीसरे editorial की एन online fight where children need to be saved, इसको अपजियर से बात कर सकते हो, यहां पर राइटर क्या बात पर रहे हैं, कि पिछले महिने की बात है कि CBI ने एक operation था, that is, मेग चकर, उसके अंदर क्या किया, कुछ सर्च किये, किस चीज के रिगार्डिंग, कि जो child sexual abusive material, देखो समझ लेक पोशिश करो, एक तो होता है कि जैसे for example, अगर मैं आपको pornography की बात करूँ, तो pornography के अंदर क्या होता है, एक होता है, adult pornography, यह अपने आप में offense नहीं है, पर जब बात करता हूँ, child pornography की, तो यहां पर चाहे आप इसको देख रहे हो, या फिर इसको browse कर रहे हो, इसको download करते हो, या फिर इसको circulating exchange कर रहे हो, यह Information Technology Act के अंदर यह एक offense है, समझाएं, यह punishable होता है, तो यहां पर हमारे पास इस तरह की अलग-अलग operations की जाते हैं, तांकि इस चीज को रोका जा पाए, यहां पर इसके साथ ही, जो internet service providers है, उनकी इस corresponding liability नहीं होती, कि अगर आप वहाँ पर कोई child pornography अगर वह liability नहीं है, अगर उनकी तरफ से यह चीज अनिशियेट नहीं होई है, responsibility होगी किसकी, जो इनसान कहीं न कहीं, या तो download कर रहा है, या तो इंडिया में क्या है, इस चीज के corresponding, या तो reporting ही बहुत कम होती है, या monitoring भी हम बहुत कम कर रहे हैं, कि किस तरह से हमने, कि क्या हमारी ज सब्सक्राइब बात करो, American and British models के अंदर, कुछ अलब चाना से models देखने को मिलते हैं, जैसे कि, अगर बात करें, United States of America की, यहाँ पर कुछ NGOs हैं, one of them is NCMEC, National Center for Missing and Exploited Filters, यह एक program run करते हैं, cyber tip line के माध्यम से, यहाँ पर क्या होता है, अगर कहीं पर भी, child sexual exploitation का case देखने को म pipeline के दौरा, बहुत सारी इसकरां की reports, ठीक न, रसीब की जाती है, उसके business pain को मदद मिलती है, इस चीज़ों को हटाने के अंदर, similarly, जो बात करें, British के अंदर, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक same NGO ही है, Internet Watch Foundation, IWF, इसका इंडिया में भी कुछ है, वो भी हम आगे देखेंग इंडिया के साथ भी है, तो IWF के द्वरा क्या है, यह कोशिश करता है कि इस चीज़ को रोका जाए, जो बात करी न, जो cyber sexual abuse के रिगार्डिंग था, sorry, child sexual abuse की बात थी, उसका corresponding की काम कर रहा है, साथी साथ, analyst को यहाँ पर engage के जाता है, यह चेक करें, कि कोई इस तरह का content कुछ क्या हुआ, इनको content मिला, उसको हटाने में हम मदद करता, ठीक है न, तो यह चीज़े यहाँ पर हमें Britishers के अंदर या फिर British के अंदर यह अमेरिका के अंदर यह चीज़े देखने को मिलती है, उसी तरह से एक global network है, 50 member countries का nearly in hope, यहाँ पर यह IT infrastructure पर प्रवाइड के जा यह हुआ है किस तरह से उनको फीन दिरों के अंदर जनली इस चीज़ों को हटा जिया जाता है, इंडिया के खेस में बात करें, इंडिया के से अंदर हमने 66 A को तो हटा यह ताया, बट ऑन दा अधर हैंड, Supreme Court ने क्या बोला, Supreme Court ने एक तरह से यह चीज़े बोली कि illegal contents के regarding य इनिशेट नहीं हुई वो transmission, तो उनकी liability नहीं बनती, यह श्रिया सिंग्डल टेस के अंदर यहां पर बोला भी जया था, उसके साथ ही एक हमारे पास ना petition का case आया, कमलेश वस्वानी case, यह अभी तक petition में से pending चल रही है, इसके रिगाड़ी कुछ जाला नहीं हुआ, तो य एक कमेटी थी, उन्होंने इस तरह की चीज़े करी थी कि कुछ URL को उन्होंने व्लॉक कर दिया है, तो सारी वेबसाइट ऐसा नहीं है कि पॉर्नोग्राफिय इंडिया में बन है, तो पॉर्नोग्राफिय कॉर्सपंडिए कुछ जो particular uniform resource educator है, URL है, वो बन है, क्यों? क्योंकि अगर देखो बात करें, जैसे हमने देखा था ना, यूस वार बिट्रिम के अंदर अलग-अलग NGOs काम करें थी, इंडिया में क्या है, आरंब इंडिया, ये वो जो IWF की बात करी थी, कौन सी IWF? जो UK में थी, Internet Watch Foundation, उसी के साथ ही इन्होंने पार्टनर किया हुआ है, और इ सारी चीज़ें हो जाती है, उसके साथ ही बात करें, Ministry of Home Affairs की MHA के द्वारा भी Cyber Crime Reporting Portal को यहाँ पर established किया गया है, ठीक है न, although एक NGO है प्रजवाला करके, यहाँ पर इस प्रजवाला के द्वारा PIL notice किया गया था, यहाँ पर इसके corresponding इस तरह के sex workers हो गया, यह सारी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिलती थी, पर क्योंकि इस तरह की reporting बहुत कम होती थी, अब जितने भी अलग-अलग तरह की Cyber Crimes है, वो सारे इसके अंदर include कर लिए जा चुके हैं, National Crime Record Bureau ने भी nearly 20 lakh ऐसी reports हमें देखने को मिली हैं, जो कि अलग-अलग states को भेज दी गई हैं, कि आरे न, Ad-Hoc Committees, आप जानते हो Standing Committee हो थी है, एक होती है Ad-Hoc Committees, तो इस purpose के लिए Ad-Hoc Committees भी अलग से बनी होई थी, जो कि जैराम रमेश्ची की दोरा heading कहीं थी, इन्होंने भी क्या बताया है, इन्होंने बोला है कि यह issue काफी major बनता जा रहा है, जो पॉर्नोग्राफिक हो इंडिया उनकी अच्छे से monitoring करी जाए, मैंने बताया थारा monitoring बहुत कम है इंडिया के अदर, reporting भी कम है, इन चीजों के corresponding उनके quick action लिया जा, यहां पर इस particular Ad-Hoc Committees ने यह बात करी थी, साथ में ही end-to-end encryption को तोड़ने की बात, देखो, होता क्या है कि के बाता है कि के लिए end- end-to-end encryption बहुत जोड़ी है, बट साथी साथ यह क्या लेकिया आता है, एक तरह की anonymity भी लेकिया आता है, तो हमें मान लिजे पता ही नहीं नहीं किसने क्या content डाला, या किसने किस तरह से चीजें share करी, वो सारे चीजें, तो इस तरह के अधर end-to-end encryption को हम ब्रेक करते हैं, तो deep web के अंदर एक component होता है, dark web का, जहां पर सारी की सारी जो कही ना कहीं, कुछ illegal चीजें वहाँ पर देखने को मद्धिन हैं, तो अगर हम अपनी industries के साथ हमारे प्राइवेट सेकर उसके कुछ कुछ कॉलाबरेशन करें, नहीं जो tools आ रहे हैं, artificial intelligence, इन चीजों को मदद करें, and overall हम companies के ये चीजों को रोका जा सकता है इस चीज के corresponding, उसी तरह से देखो एक report भी आई थी, ठीक है इस report के corresponding, यहाँ पर बात करी गई थी कि nearly 30 countries corresponding उन्होंने mandatory कर दिया है, कि अगर आपको ये चीजों मिले, तो इसको report करना जरूरी है, ठीक है आपको बताना जूरे कि हाँ ये चीज यहाँ पर exist करती है, पर इंडिया दिखो वैसे इन 30 countries के अंदर आता है, पर इंडिया में proper कोई law नहीं है इस चीज के regarding कि आपको mandatorily report करना ही करना है, तो जरूरत क्या है करने की, जरूरत ही है कि एक तरह की हमारी liability को fix किया जा पाए, ठीक है ना, जिसे Council of Europe Convention के अं जो प्रजवला केस था, उसको भी अच्छे से implement किया जा या फिर उसको एक उसका, जो हमने देखा था ना, किस तरह से उसके अंदर sex trafficking survivors के corresponding था, जो directions दिये गए थे उसके corresponding, उसको properly हम implement करें, उसके corresponding चीजों को और explore करें, ये सारी चीज ने हो गया, या फिर जो in hope हो गया, इ लेव के जा पाएगा, और जो CSAM चल रहा है, इसके spread को कहीं नगी हम रोक सकते हैं, ठीके न, तो ये थे आज के तीनों tutorial, I hope आपको आज का लेक्स अच्छा लगा होगा, इसी तरह से आप भी अपने end पे hard work करते रहिए, good bye and good luck.